Hello friends, welcome to SZ Study. अगर आपका एमटीएस का एग्ज़ाम 2024 का एमटीएस का एग्ज़ाम हो गया है या फिर चौदह नवंबर तक किसी भी डेट को है, कल है, परसों है, दो दिन बाद है, ट्वेल्थ नवंबर को है, फोर्टीन को है, है ना, जब भी आपका एग्ज़ाम है आप इस वीडियो को एंड तक देखिएगा। कुछ पॉइंट्स मैं बताऊंगा जो हो सकता है, क्योंकि जिसका भी एग्ज़ाम है वो भी स्टूडेंट बहुत परेशान है, क्योंकि यार वो उलझ गया है, है ना, ये सारी चीज़ें देख करके, और उनको पता ही नहीं चला, क्योंकि अभी मॉक दे रहा है, दो तीन दो तीन क्वेश्चन गलत हो जा रहा है, इंग्लिश में भी गलत हो जा रहा है, जीएस का तो कोई बात पता ही नहीं चल रहा है, जीएस में यहाँ पर सही कर रहे हैं और उसको ऐसा लग रहा है कि एग्ज़ाम में तो बहुत ही खतरनाक लेवल का आ रहा है। ये सारी चीज़ों को लेकर के जिन बच्चों का एग्ज़ाम है, जिन स्टूडेंट्स का, वो तो बहुत परेशान है, और जिनका हो गया वो और भी उससे ज़्यादा परेशान है कि मेरा यार कर ही नहीं पाया, मैं इतना ज़्यादा एक्सपेक्ट करके गया था खुद से कि लगभग बीस क्वेश्चन, अठारह से बीस क्वेश्चन, मतलब ऐसा एक्सपेक्ट करके गया था कि अठारह से बीस क्वेश्चन सही करके आना है, क्योंकि स्टार्टिंग में जो एग्जाम शुरू हुआ था उसमें से बच्चे कर रहे थे, मतलब स्टूडेंट्स का रिव्यू आ रहा था कि लगभग फिफ्टीन टू सिक्सटीन क्वेश्चन डुएबल था, बाकी सब गेस करके और भी किए हैं, ऐसा पहले आ रहा था, बट अभी तो ऐसा आ रहा नहीं है, क्योंकि दस क्वेश्चन करने में भी हालत ख़राब हो जा रहा है स्टूडेंट का, है ना। तो सबसे पहले मैं बात कर रहा हूँ उन स्टूडेंट्स के बारे में जिनका एग्जाम हो गया है ना, you you have already done with your exam, है ना, एग्जाम हो गया आपका, जो मैंने मतलब जिन जिन स्टूडेंट्स का एग्जाम हो गया है उनके बारे में बेसिकली मैं बात करूंगा, ठीक है। उससे पहले मैं आपको बता दूं कि मैं हम लोग ट्वेंटी ट्वेंटी फाइव एग्जाम्स के लिए भी जो है टारगेट कर रहे हैं। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और हमारे वीडियोज़ आपको अगर हेल्पफुल लग रहे हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और अगर आप टेलीग्राम चैनल से जुड़ना चाहते हैं तो टेलीग्राम चैनल का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, या फिर आप सिंपली टेलीग्राम पर SZ Study सर्च कीजिएगा, आपको सेम लोगों के साथ मिल जाएगा। ओके, हमारे वीडियोज़ अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा, आपका एक सब्सक्राइब लाइक हमें मोटिवेशन कर देता है आगे नेक्स्ट वीडियो बनाने के लिए। जिन स्टूडेंट का एग्ज़ाम हो गया है भाई, तो देखो अगर आप हंड्रेड सौ से एक सौ पाँच के बीच, अभी तो वैसे आंसर की आया नहीं तो आप उतना एग्जैक्टली गेस नहीं कर पाएंगे कि कितना तक सही हो सकता है, ठीक है। कुछ भी ज़्यादा ये जो रैंडमली आपके माइंड में माइंड पे थॉट्स आ रहे हैं, कुछ भी सोच रहे हैं, तो ऐसी ये सारी चीज़ें सोच के खामखा आप डिप्रेस्ड हो जाएंगे, वो सारी चीज़ों पर आप ध्यान मत दीजिए। और मुझे उम्मीद है कि जिसने भी मेहनत किया होगा अच्छा से, और उनका मेहनत बर्बाद नहीं जाएगा, उनका तो सौ से एक सौ पाँच, एक सौ दस, एक सौ दस तक तो स्कोर बनेगा ही। और इतना अगर आप रॉ स्कोर कर ले रहे हो गाइस, तो यकीन मानिए बिल्कुल आपका सिलेक्शन होगा, है ना। मैंने तो बहुत सारे स्टूडेंट का कमेंट देखा, वो आ, मतलब स्पेसिफिक कैटेगरी है उनके पास कोई सा, मतलब यूआर को छोड़ के, मैं तो यूआर से हूँ, आप भी, आप में से जो यूआर है अगर वो इतना स्कोर कर रहा है तो ठीक है। वैसे अगर आपके पास कोई स्पेशल कैटेगरी है, जितने भी कैटेगरीज होते हैं उसमें से लगभग कम जा रहा है कुछ, मतलब कुछ कुछ माइनस जनरल से तो जाहिर सी बात कम ही जाएगा ना, तो उतना स्टूडेंट्स का मैं देख रहा कि एक सौ पाँच, एक सौ दस, मतलब एक स्टूडेंट ने कमेंट किया इससे पहले वीडियो में कि एक सौ पाँच है ओबीसी कैटेगरी, किसी का एक सौ चार, एक सौ छः ऐसे करके एसटी कैटेगरी, तो डेफिनेटली होना है भाई, बिल्कुल होगा। ओके, तो आप लोग परेशान ना होइए। नेक्स्ट एग्जाम कौन सा टारगेट कर रहे हैं ये आप मुझे कमेंट करके बता सकते हैं। और जो पढ़ाई आपका चल रहा है, हो सकता है आरआरबी का आपका एग्जाम हो, है ना, अभी आरपीएफ का एसआई का और होने वाला पेपर, इसमें भी आपका हो सकता है, या फिर आरआरबी आपने फॉर्म भरा होगा तो उसका यार तैयारी में लग जाओ यार, कुछ मतलब अभी तो टाइम नहीं है, जब तक हमें जॉब नहीं लग जाए तब तक हम बैठ थोड़ी सकते हैं। बाकी आप उसके बारे में बात करते हैं जिनका पेपर हो मतलब होना है फोर्टीन नवंबर तक, हो सकता है आपका पेपर कल हो, है ना, कल भी हो सकता है आपका पेपर, परसों भी हो सकता है, तीन दिन बाद, चार दिन बाद, ट्वेल्थ नवंबर को, है ना, ट्वेल्थ नवंबर को, फोर्टीन नवंबर को, जब भी आपका पेपर है, आप सिर्फ अभी मेरा ये जो मैं आपको बताऊंगा ये आप ध्यान रखिएगा। क्या मैं बता रहा हूँ, देखिए मैं कह रहा हूँ कि आपका पेपर अगर 14 नवंबर तक कभी भी है तो आपने अब कोई भी मॉक टेस्ट का एनालिसिस या कहीं से फलाना मैराथन, कहीं से कुछ, ये सारी चीज़ें आपको आपको देखने की ज़रूरत नहीं है, बिल्कुल मत देखो गाइज, ये सब बंद कर दो, क्योंकि वो सारी चीज़ें काम नहीं आएगा आपका। जीएस में आप कितना भी हाथ पैर मार लो, वो सारी चीज़ें कुछ नहीं काम आ रहा है, कुछ कहीं से नहीं, जो जितना आएगा उसमें से 10 क्वेश्चन आप कर पाएंगे। बाकी हो सकता है कि आपने अगर एक्स्ट्रा कुछ पढ़ा है, क्या पता आपका किस्मत सही हो तो और भी क्वेश्चन आप 12-15 तक पहुँच सकते हैं, बाकी क्वेश्चन करने में आपकी हालत ख़राब हो जाएंगे, ठीक है। और ज़्यादा एक्स्ट्रा आपको ये सारी चीज़ें करेंगे क्योंकि फ़ायदा नहीं हो रहा। फ़ायदा कैसे होगा जीएस में, फ़ायदा कैसे होगा आपको, आपने जो पढ़ रखा है जीएस में, स्पेशली आपने जो पढ़ रखा है, आपका उन पढ़े हुए में से लगभग 12 से 13 क्वेश्चन आएगा, क्योंकि पॉलिटी पढ़ा होगा आपने, हिस्ट्री पढ़ा होगा। हिस्ट्री में मैंने जो सब टॉपिक्स बताए थे, जैसे मेडाइवल इंडिया का जो है दिल्ली सल्तनत पढ़ना है, उसका साउथ के डायनेस्टीज़ को पढ़ना है, चालुक्याज, पांड पांड्याज है ना, राष्ट्रकूट, वो सब आपको पढ़ना है। विजयनगर स्पेशली विजयनगर एम्पायर को पढ़ना है, कृष्णदेव राय वाला एरा पढ़ना है, तो वो सारे जो है आपको करना। ज्योग्राफी में मैंने आपको डैम्स, लेक्स ये सारा बताया था, एक एक आ रहा है उसमें क्वेश्चन, ठीक है, घुमा के आएगा क्वेश्चन लेकिन आ रहा है क्वेश्चन। तो ये सारी चीज़ें आपको मल्टीपल टाइम रिविजन करना है कि अगर किसी एक, जैसे हाइड्रो हाइड्रो इलेक्ट्रिक वाला डैम मैंने बताया था कि जिस जिस डैम में जो मोस्ट इंपॉर्टेंट जो फेमस डैम्स हैं जिस पे हाइड्रल हाइडल एनर्जी जो प्रोड्यूस होता है जहाँ से, यानी हाइड्रो इलेक्ट्रिक पावर बना हुआ है, आप समझ रहे होंगे, वो सारे डैम्स को करना है। लेक्स स्पेशली सबसे पहले राजस्थान का करना है, एक दो एक क्वेश्चन तो आएगा ही, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन आपको छोड़ना नहीं है, एकदम रिविजन करना है, ओके। और मॉक पे आप शिफ्ट मत कीजिए, अगर मॉक दे रहे हैं तो डायरेक्टली क्वेश्चन पढ़ लीजिए, स्क्रीनशॉट रख लीजिए, बाकी नोट्स वगैरह नहीं बनाना है। आप अब बात कर लेते हैं इंग्लिश का। तो इंग्लिश गाइज 75 में से 75 आप ला सकते हैं, एक क्वेश्चन गलत हो जाए तो वो अलग बात है, तब भी आपका 71 आएगा, मतलब 70 तक स्कोर किया जा रहा है, मतलब किया जा सकता है इंग्लिश में। एक दो क्वेश्चन अभी आपका अगर मॉक में इंग्लिश में अगर आप एक दो क्वेश्चन गलत कर दे रहे हैं तो गाइज परेशान नहीं हुई ना, है ना। मेरा खुद भाई मैं बता रहा हूँ, मेरा खुद पचास फिफ्टी प्लस कभी कभी जाता था, कभी वैसे मैं एम टी एस का मॉक में लगभग 71 ऐसे करके, हालांकि 75 में से 75 मेरा एम टी एस का मॉक में नहीं हुआ था एक भी स्कोर, बट मुझे लग रहा है कि मैं जो रियल एग्जाम दे के आया हूँ, मुझे ऐसा लग रहा है कि 25 में से 25 सही हो जाएंगे, क्योंकि यार एक भी क्वेश्चन में मैं अटक अटका नहीं कहीं पे, मतलब ऐसा लगा दो क्वेश्चन में मैं अटका था। एक पूछा था ब्लू आइड जिसका मीनिंग होता है फेवरेट, एडीएम में पूछा था, ये मुझे डाउट था कि शायद गलत हो गया होगा, तो गलत नहीं हुआ। एक पूछा था एंटिसिपेशन, एंटिसिपेशन हमारा के लग रहा है कि मतलब गलत हो जाएगा क्योंकि इसका सिनोनियम पूछा था प्रिडिक्शन होता है, है ना, तो प्रिडिक्शन होता तो ये बहुत स्टूडेंट का गलत हुआ था, बट मुझे पता था तो मैंने सही कर दिया। हालांकि बाकी ओवरऑल पेपर बहुत ईजी है इंग्लिश में। तो इंग्लिश में आप क्या करना, आप पूछेंगे कि भैया इंग्लिश में क्या करना मुझे, तो भाई इंग्लिश में आपको इंग्लिश में आपने जो अब तक जैसे कोई भी मॉक टेस्ट दिए हैं आपने, अगर 20 से 30 मॉक टेस्ट दिया होगा, जाहिर सी बात है आपने दिया है, जहाँ पे से जो से भी जो भी जितने भी मॉक टेस्ट दिए हैं उनका आपने नोट्स बनाया होगा। नोट्स बोले तो जैसे वोकैब्स आपका नहीं बना था, गलत हो गया था, कुछ नया वोकैब्स आपको मिला, वो सारे नोट्स आपने कर रखा होगा, ईडियम्स वगैरह अलग से नोट्स कर रखा होगा, है ना। तो उन सभी को इतना चार्ट जाइए ना, इतना पढ़ लीजिए कि आपका एग्जाम में अगर वहाँ से आए आ रहा है उससे ईजी आ रहा है, उतना आ रहा है जितना आप पढ़ रखे हैं इंग्लिश में खास करके, ठीक है। क्लोज टेस्ट में अगर आप यहाँ 3 से 4 बना रहे हैं तो आपका डेफिनेटली पाँचों सही होगा।
अगर एक अगर टफ लगेगा क्लोज टेस्ट में तो छोड़ दीजिएगा, किसी किसी शिफ्ट में टेढ़ा भी आ रहा है थोड़ा सा तो उसको छोड़ देना है, अगर आप ज़बरदस्ती करेंगे तो गलत हो जाएगा आपका। ओके, अगर आप कहेंगे गाइज मैं अपना टेलीग्राम चैनल पर आपको इंग्लिश के जो मैंने वोकैब्स का नोट्स किया था, सिर्फ एमटीएस का जो मैंने स्पेशली अलग से मैं एक महीना एमटीएस का मॉक दिया हूँ, तो एमटीएस में इंग्लिश का मैंने जो मॉक दिया था उसके सारे वोकैब्स जो आए हुए हैं एमटीएस में पिछले साल में, पूरा तो नहीं दिया, लगभग पंद्रह से बीस टेस्ट दिया हुआ है, उसमें से लगभग आठ नौ पेज का वोकैब जनरल वोकैब है, उसके बाद लगभग साठ से सत्तर एडियम्स है, स्पेशल जो एडियम्स है वो सारा लिखा हुआ है, बट उतना अच्छा हैंड रिटन में नहीं है क्योंकि मैं तीस मिनट में मुझे तीस मिनट से पहले ही मुझे मॉक भी देना था, दस मिनट में दस बारह मिनट में मॉक देना था, उसे अगले बीस मिनट में लिखता था, इस तरह से करता था, दिन के तीन चार मॉक पहले मैं, मतलब जब एग्जाम से पंद्रह बीस दिन पहले, तो वो उतना अच्छा हैंड हैंड राइटिंग में नहीं है, बट आपको समझ में आ जाएगा। तो अगर आप कमेंट करते हैं तो मैं आपको वो सारे नोट्स जो है फोटो लेके आपको टेलीग्राम पे दे दूंगा, ठीक है, आप देख लीजिएगा एक दफ़ा, हो सकता है आपके पास भी हो अगर आप मॉक दिए हैं तो। बाकी वो सारे प्रीवियस ईयर हैं, रिलेवेंट हैं, एक्सपेक्टेड क्वेश्चन हैं सारे, है ना, वो आ सकते हैं। ओके, I hope आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। अगर आप चैनल पे नए हैं तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना। 2025 के किसी भी एग्जाम्स को आप टारगेट कर रहे हैं एसएससी का, तो जरूर जुड़ के रहिएगा चैनल में। अभी तक के वीडियोस देख के आपको पता चल ही हो गया होगा कि, कि यहाँ पे आपको जो कुछ भी मिलेगा जेन्युइन मिलेगा, ऑथेंटिक मिलेगा, सारी चीज़ें जो मैं करूँगा वो सारी चीज़ें आपको बताऊँगा। कोई भी चीज़ कभी भी आपको ऐसा सजेस्ट नहीं किया जाएगा जिसमें मेरा फ़ायदा हो, ऐसा कोई भी काम नहीं किया जाएगा जो पैसों के लिए मैं करूँ। मेरे पास यार मतलब ठीक ठाक मुझे पढ़ना है, अभी मैं पढ़ाई कर रहा हूँ, ऐसा कोई भी मोटिव नहीं है कि पैसे कमाना है, पैसे कमाना। भाई मैं पढ़ रहा हूँ, पढ़ के टाइम में ये सारे वीडियोस मैं देख पा रहे होंगे, अब उतना स्टैंडर्ड वीडियोस नहीं बना रहा हूँ मैं कि ये वो सारी चीज़ें एडिटिंग वगैरह ऐसा नहीं कर पा रहा हूँ, क्योंकि इसमें उतना ज़्यादा टाइम नहीं लग रहा। मैं पढ़ रहा हूँ, फिर पढ़ने के बाद जो है वीडियोज़ बना रहा हूँ, ठीक है। कुछ दिन बाद, दस से पंद्रह दिन बाद और अच्छे से वीडियोज़ शूट होगा, क्योंकि मैं अभी घर जाने वाला हूँ यार, पिछले एक साल से मैं घर नहीं गया हूँ भाई। अभी मैं जाऊँगा घर जो है दस बारह दिन, दस पंद्रह दिन घर पर रह के आना, तो हो सकता है कि वीडियोज़ कमाए, लेकिन आते रहेगा वीडियोज़ अभी, ठीक है। ओके गाइज, सब्सक्राइब कीजिएगा नहीं किए तो, मिलते हैं अगले वीडियो में। Thanks for watching.